हेलो दोस्तों, मैं हूं रजत, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का इस न्यू वीडियो में। दोस्तों बात कर रहे हैं सीरियल गुम है किसी के प्यार में के अपकमिंग एपिसोड के बारे में, क्योंकि सीरियल को टीआरपी मिले या ना मिले कंट्रोवर्सी हमेशा ही भर भर कर मिल जाती है। अब टीआरपी भी यूं तो अच्छी खासी है, लेकिन जब गुम है किसी के प्यार में की बात आती है तो एक्सपेक्टेशन बहुत ज्यादा हो जाती है और एक्सपेक्टेशन की तुलना में फिलहाल टीआरपी उतनी खासी नहीं है जितनी गुम है किसी के प्यार में से स्टार प्लस लगाए रहता है। अब यहां पर हाल ही में सीरियल के अंदर सभी जो है घर छोड़कर जा चुकी है और सबसे बड़ा सवाल निकलकर यह आया कि क्या सीरियल एक बार फिर से उड़ान भरने वाला है कुछ साल आगे, या फिर क्या वाकई में सीरियल के अंदर लीप आने वाला है। अब यहां पर यह सवाल बिल्कुल लाजमी है आप लोगों का, क्योंकि फिलहाल आज का एपिसोड आप लोगों ने देखा है, देखकर साफ पता चल रहा होगा कि कहानी एग्जैक्ट वैसी है जैसी लीप से पहले किसी टीवी सीरियल में होती है, और खासकर गुम है किसी के प्यार में के पिछले लीप से पहले जैसी कहानी हो गई थी सेम टू सेम वैसी अभी सिचुएशन कहानी में बनी हुई है। तो यहां पर लोगों का सवाल आना शुरू हो गया और लोग यही कह रहे थे कि यहां पर सभी और ईशान की लव स्टोरी तक देखने को नहीं मिली, कुछ शुरू भी नहीं हुआ उससे पहले ही यहां पर लीप आ जाएगा, तो डेफिनेटली यहां पर रीवा और ईशान लीप के बाद एक दूसरे के साथ हमको देखने को मिलेंगे, जो कि हमें बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होगा। अब जानेंगे लीप के बारे में भी, लेकिन उससे पहले जान लेते हैं उस कंट्रोवर्सी के बारे में जो फिलहाल सीरियल को लेकर चल रही है। अब यहां पर देखो, जब कहते हैं ना कि आपके कर्म अच्छे होते हैं ना तो आपकी कुछ बुराइयां छुपा दी जाती है, वही वाली बात है। अब Bhavika sharma को पसंद करने वाले लोगों की संख्या लाखों करोड़ों की है, तो यहां पर उनसे अगर कोई गलती हो गई है ना छोटी सी, तो भी लोग उसे इग्नोर कर देते हैं। अब यहां पर Bhavika sharma जो है यहां पर ट्विटर पर यानी कि एक्स पर ट्रेंड कर रही थी, तीसरे नंबर पर कर रही थी शायद कुछ समय पहले, और आए दिन करती रहती है, इसमें कोई नई बात नहीं है। और ये आयशा सिंह वाला ट्रेंड आज फिर से चलने लगा है Bhavika sharma को लेकर, जो कि बहुत अच्छी बात है गुम है किसी के प्यार में के मेकर्स के लिए। लेकिन दूसरी ओर यहां पर एक प्रोमो और प्रीकैप के अंदर जो है सभी के किरदार को बुक्स के साथ दिखाया जाता है, किताबों के साथ दिखाया जाता है, लेकिन वीडियो वायरल हो रहा है कि वो किताबों के ऊपर बैठी हैं, वो भी बैठी तो बैठी हैं, किताबों के ऊपर बैठना भी गलत बात है, लेकिन उन्होंने वहां पर चप्पल भी पहनी हुई है, यानी कि उनके पैरों में जूते भी हैं, चप्पल है, और यहां पर वो किताबों के ऊपर उन्हें लेकर बैठी है। तो ये यहां पर चीजें जो हैं काफी ज्यादा सामने आ रही है सोशल मीडिया पर। कई बड़े यूट्यूब चैनल और न्यूज़ चैनल ने इसके बारे में चर्चा की है। एक का तो आपको पता ही है, साफ बड़ा चैनल है जो सास बहू और साजिश है, उन्होंने इस पर वीडियो बनाकर डाला है। कहा गया है, उन्होंने हिदायत दी है मेकर्स को कि वो एक अलग तरीके से प्रोमो शूट करते तो ज़्यादा बेहतर होता, क्योंकि किताबों का अपमान, विद्या माता का अपमान करना बहुत गलत है। और ये बात बिल्कुल सटीक है, बिल्कुल साफ है, बिल्कुल सही पॉइंट है ये। यहाँ पर सीरियल के मेकर्स को कुछ छोटी छोटी चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि कौन सा व्यक्ति किस तरीके से आहत कब हो जाए ये ध्यान में रखना बहुत जरूरी है। और खासकर जब बात आती है किताबों जैसी ऐसी चीज़ों की जिसे अलग अलग धर्मों में पूजा जाता है उसकी हम रिस्पेक्ट करते हैं, तो उस पर चप्पल रखने का सवाल तो उठता ही नहीं है। वेल, यहाँ पर I hope यहाँ पर सीरियल के मेकर से गलती हुई है और इस प्रोमो को वो जल्दी हटा देंगे या फिर इसमें कुछ एडिट कर कर वो इसको वापस से पेश करेंगे हमारे सामने। वेल, जिन्होंने रिकॉर्ड कर लिया है, डाउनलोड कर लिया है, उनका तो अब क्या ही कर सकते हैं, वायरल तो हो ही चुका है। चलिए कहानी पर चलते हैं। तो आने वाले एपिसोड को लेकर यह है कि रामटेक की बस अगर सभी पकड़ती है तो वो दो या पांच साल बाद फिर से पुणे की ओर आएगी, लोगों को डर सता रहा है। अब यहां पर आप सभी को बता दूं कि फिलहाल सीरियल से जुड़ी जो अपडेट्स आ रही है उसमें लीप का कहीं पर भी नामो निशान नहीं दिखाई दे रहा है और यहां पर कैसी भी अपडेट यहां पर मौजूद नहीं है कि सीरियल के अंदर लीप आने वाला है। ये लोगों का डर था जो कि यहां पर रियलिटी में हमें तब्दील होते हुए नजर आ रहा है, because यहां पर हम सभी को पता है कि सीरियल ऐसे पॉइंट पर खड़ा है, ऐसी कहानी, ऐसे आज का एपिसोड तो पूरा ऐसे लग रहा था कि लीप के पहले की कहानी होती ना, सेम वैसे ही लग रहा था कि अगले ही एपिसोड में सुबह होगी और कहानी दो चार साल पांच साल आगे चले जाएगी। तो यहीं से बात निकल कर आई और बहुत लोगों ने इस पर वीडियोस भी बना दी कि लीप आने वाला है वगैरह वगैरह सारी चीजें। लेकिन यहां पर सीरियल के मेकर्स की तरफ से इस पर कोई अभी तक ऑफिशियल मोहर नहीं लगी है और ना ही कोई ऑफिशियल और बड़ी अपडेट ऐसी आई है कि हाँ भाई कहानी में लीप आने वाला है। क्योंकि आप लोग ही सोचिए, अगर सीरियल के मेकर्स अभी लीप लेकर आ जाते हैं तो चिन्मय का किरदार अधूरा रह जाएगा, रीवा की कहानी अधूरी रह जाएगी, क्योंकि रीवा का अभी सीरियल में कोई अस्तित्व नहीं है, वो किस कारण से वहां पर है कोई अता पता नहीं है। तीसरी तरफ यहां पर केवल एक पॉइंट निकल कर आता है कि सही आईएएस ऑफिसर बन जाएगी, लेकिन इसमें भी ईशान का वादा टूट जाएगा क्योंकि ईशान ने वादा किया है कि वो सभी को आईएएस ऑफिसर बना कर रहेगा। और अभी तीसरी और सबसे चौथी सबसे इंपॉर्टेंट चीज जिसके कारण मैं कह रहा हूं कि लीप नहीं आने वाला, वो लॉजिक मेरा ये है कि सभी का अभी तक कॉलेज भी पूरा नहीं हुआ है और जब तक सभी का कॉलेज पूरा नहीं हो जाता, वो एग्जाम नहीं दे लेती सारे, तब तक वो भला बड़े एग्जाम को कैसे क्रैक कर पाएगी और कैसे उससे फाइट कर पाएगी। हालांकि कुछ अलग तरीके होते भी है, पर सीरियल के मेकर्स इतनी गहराई में बहुत कम ही जाते हैं। तो सीधी सी बात है, यहाँ पर कॉलेज का सीन तो हमें एग्जाम तो दिखाने दिखाने पड़ेंगे, क्योंकि कब तक कल्चरल प्रोग्राम में ही नृत्य प्रस्तुति और ड्रामा वगैरह ये सब लोग करते रहेंगे। और पहले स्पोर्ट्स वाला, पेंटिंग वाला, वॉल आर्ट वाला सीन हुआ था, उसे सीरियल के मेकर्स ने आधा काट दिया था और संस्कृति नाम दिया गया था, संस्कृति 2023 वगैरह वगैरह सीरियल के मेकर्स ने पता नहीं क्या क्या नाम दिए थे सीरियल के अंदर कहानी में, तो उसके बाद उससे भी सीन को रफा दफा कर दिया गया। तो यहाँ पर लीप की उम्मीदें तो बहुत कम है दोस्तों, लेकिन आने वाले एपिसोड में चिन्मय यहाँ पर सभी को कन्विंस करते हुए नजर आ सकता है। लेकिन यह बात तो तय है कि सभी नागपुर में ही रहने वाली है, कॉलेज भी जाने वाली है, लेकिन भोसले परिवार से दूर रहने वाली है, क्योंकि यहां पर उसे एग्जाम देना है भोसले इंस्टीट्यूशन में और वहां पर जाकर वो ईशान को इग्नोर करते हुए नजर आएगी। और ईशान भी पूरी तरीके से जो है समाज के सामने घर वाले छुपाते हुए नजर आएंगे कि ऐसा कुछ भी नहीं है, और ईशान भी यहां पर सभी को इग्नोर ही करते हुए नजर आएगा और गिल्ट में ईशान जाने वाला है। और इन सब चीजों के बीच में रीवा जो है वो ईशान के करीब आते हुए आपको नजर आ सकती है, जो कि सबसे ज्यादा आप लोगों को चुभ सकता है।
ऑल ओवर यहां पर अपडेट फिलहाल तो यही है कि लीप नहीं आ रहा है। ऑल ओवर आपकी क्या राय है मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना। कोई भी सवाल है तो शेयर कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पर सपोर्ट कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में, यूजर नेम नजर आ ही रहा है। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं मिलूंगा आप सभी लोगों से अगले वीडियो में, जब तक के लिए थैंक यू दोस्तों।